Hi guys, welcome back to my channel with another video. तो यार आ चुका हूँ एक और नई वीडियो के साथ वापस। देखिए जो हमारा आगामी एग्ज़ाम है वीडियो का, ठीक है, वीडियो का जो एग्ज़ाम होने वाला है उससे रिलेटेड मैं आपके लिए 40 प्लस इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेके आया हूँ जो uttarakhand GS से रिलेटेड हैं। तो देखिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन देखिए, उत्तरांचल का निर्माण कब हुआ था? ठीक है, तो उत्तरांचल का निर्माण कब हुआ था? ये होता है 9 नवंबर 2000 को। ठीक है, उत्तरांचल राज्य का गठन हुआ था 9 नवंबर 2000 को और 1 जनवरी 2007 ईस्वी को क्या हुआ था, इसका नाम उत्तरांचल से uttarakhand रखा गया था। तो ये तो क्वेश्चन काफ़ी सिंपल है। फिर अगला क्वेश्चन देखिए, uttarakhand के सर्वाधिक कागज उद्योग स्थित हैं। तो uttarakhand के सर्वाधिक कागज उद्योग कहाँ स्थित हैं? तो ये लाल कुआं में ही स्थित हैं। फिर देखिए, कत्यूरी राजाओं की राजधानी कुमाऊं की कत्यूर घाटी से कहाँ स्थानांतरित हुई? जो कत्यूरी राजाओं की राजधानी हुआ करती थी कुमाऊं की कत्यूर घाटी, तो यहाँ से उन्होंने कहाँ स्थापित करी थी? तो ये करी थी जोशीमठ में। ठीक है, अब देखिए गाइस, ये जो क्वेश्चंस हैं सारे प्रीवियस ईयर एग्जाम्स में पूछे गए हैं। जैसे, आ, प-, आ, पुराने प्रीवियस में जैसे वीडियो का एग्जाम था, समीक्षा अधिकारी का एग्जाम था, तो उनमें पूछे गए क्वेश्चंस हैं। फिर है, uttarakhand में वन एवं पंचायत प्रशिक्षण अकादमी कहाँ स्थित है? तो uttarakhand में वन एवं पंचायत प्रशिक्षण अकादमी कहाँ स्थित है? ये स्थित हो जाएगा हमारा हल्द्वानी नैनीताल में। फिर है, uttarakhand राज्य में राजस्व का सबसे बड़ा कर स्रोत है। तो uttarakhand जो राज्य है यहाँ पर राजस्व का सबसे बड़ा जो कर टैक्स स्रोत है, टैक्स का जो सबसे बड़ा स्रोत है वो क्या होगा? ये होगा हमारा वाणिज्यिक कर। ठीक है, जो वाणिज्य कर है ये सबसे बड़ा स्रोत है टैक्स का। फिर देखिए, निम्न में से कौन सा दर्रा पिथौरागढ़ तिब्बत को जोड़ता है? पिथौरागढ़ और तिब्बत को जोड़ने वाला दर्रा कौन सा है? तो ये है दारमा। ठीक है, दारमा जो दर्रा है ये पिथौरागढ़ को तिब्बत से जोड़ता है। फिर देखिए, रूपकुंड ताल कहाँ है? तो रूपकुंड ताल कहाँ स्थित है? तो रूपकुंड ताल हो जाएगा हमारा चमोली जिले में। कहाँ स्थित है? चमोली जिले में स्थित है रूपकुंड ताल। हिमालय परिचय गढ़वाल के लेखक कौन है? हिमालय परिचय गढ़वाल के लेखक कौन है? तो ये हो जाएंगे राहुल सांकृत्यायन। फिर है, फूलों की घाटी की खोज किसने करी थी? तो ये वाला क्वेश्चन काफ़ी सिंपल है, फ्रैंक एस स्माइथ ने करी थी, आ, फूलों की घाटी की खोज। फिर देखिए, आ, कुमाऊं का चाणक्य नाम से प्रसिद्ध है। तो कुमाऊं का चाणक्य नाम से कौन प्रसिद्ध है? तो ये है पंडित हर्षदेव जोशी। ठीक है, इसको कुमाऊं का चाणक्य बोला जाता है। फिर अगला क्वेश्चन देखिए, कटारमल मंदिर में मुख्य रूप से पूजा होती है। तो कटारमल जो मंदिर है यहाँ पर किसकी पूजा होती है? तो ये सूर्य देव का मंदिर है। ठीक है, अल्मोड़ा में स्थित है कटारमल का सूर्य मंदिर। तो यहाँ पर सूर्य देव की क्या होती है? पूजा होती है। uttarakhand के किस जनपद में अनुसूचित जाति की संख्या सबसे अधिक है? तो uttarakhand का कौन सा ऐसा जनपद है जहाँ पर अनुसूचित जाति यानी एससी की जनसंख्या सर्वाधिक है? तो ये हो जाएगा उधम सिंह नगर में। ठीक है, उधम सिंह नगर में क्या है, सर्वाधिक एससी की जनसंख्या है। वैसे अगर टोटली देखा जाए तो सबसे ज़्यादा एससी जो जनसंख्या है वो है हरिद्वार में। ठीक है, लेकिन हरिद्वार ऑप्शन में नहीं है, तो इसके बाद जो सर्वाधिक है वो है उधम सिंह नगर में। तो उधम सिंह नगर यानी ऑप्शन डी यहाँ पर क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा।
फिर अगला क्वेश्चन देखिए, Uttarakhand में प्रयुक्त बोली समूह का चयन कीजिए। तो Uttarakhand में जो प्रयुक्त बोली समूह है इसका हमें चयन करना है। तो देखिए Uttarakhand में बेसिकली कुमाऊनी, गढ़वाली और जौनसारी बोली जाती है। इसमें देखिए भोजपुरी है तो ये कैंसिल हो जाएगा, इसमें अवधी है ये भी कैंसिल हो जाएगा, और इसमें तो कुछ भी है ही नहीं, ये सारे बाहर के हैं तो ये सारे कैंसिल। तो कैंसिल आउट करके भी आप लोग वो कर सकते हैं जिनको ज़्यादा नॉलेज नहीं है भाषाओं के बारे में, तो ठीक है। फिर अगला क्वेश्चन है, राज्य पुलिस प्रशिक्षण अकादमी कहाँ स्थित है? तो ये नरेंद्र नगर टिहरी में स्थित है, ठीक है। फिर अगला क्वेश्चन देखिए, सिडकुल का क्या तात्पर्य है? तो सिडकुल का क्या तात्पर्य होता है? ये बेसिकली होता है राज्य औद्योगिक विकास निगम लिमिटेड, ठीक है। राज्य औद्योगिक विकास निगम लिमिटेड, इसी को सिडकुल कहा जाता है। चंद राजाओं का राज चिन्ह क्या था? जो चंद राजाएं थे इनका राज चिन्ह हुआ करता था गाय, ठीक है। गाय क्या था? इनका राज चिन्ह था। फिर देखिए, समस्त मध्य हिमालय में प्रथम ऐतिहासिक राजवंश था। तो समस्त मध्य हिमालय में जो प्रथम ऐतिहासिक राजवंश माना जाता है ये माना जाता है कत्यूरियों को, ठीक है। कत्यूरियों को प्रथम ऐतिहासिक राजवंश माना जाता है। और कुमाऊं पर राज करने वाली प्रथम ऐतिहासिक जो राजनीतिक शक्ति माना जाता है वो कुणिंदु को माना जाता है, ठीक है। कुणिंदु को माना जाता है प्रथम राजनीतिक शक्ति और प्रथम ऐतिहासिक राजवंश माना जाता है मध्य हिमालय का, ये हुआ था कत्यूरी। फिर देखिए Uttarakhand में प्रथम स्वतंत्रता सेनानी किसे कहा जा, किसे माना जाता है? तो ये माना जाता है कालू मेहरा जी को, ठीक है। कालू मेहरा जी को माना जाता है, इनके बारे में आपने पढ़ा होगा, ये लोहाघाट चंपावत से रिलेटेड थे। फिर अगला क्वेश्चन है, किसे श्री क्षेत्र के नाम से जाना जाता है? तो किसे श्री क्षेत्र के नाम से जाना जाता है? तो ये जाना जाता है श्रीनगर को। किसे कुमाऊं का केसरी के नाम से जाना जाता है? कुमाऊं केसरी के नाम से प्रसिद्ध हैं बद्रीदत्त पांडे, गढ़वाल केसरी के नाम से प्रसिद्ध है अनुसुईया प्रसाद बहुगुणा। फिर देखिए भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड स्थित है, भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड है जो कहाँ स्थित है? कोटद्वार में स्थित है। फिर अगला क्वेश्चन देखिए, बैकुंठ चतुर्दशी का मेला आयोजित होता है। जो बैकुंठ चतुर्दशी मेला है ये कहाँ पर आयोजित होता है? ये होता है श्रीनगर में। मदमहेश्वर निम्न में से एक है, तो जो मदमहेश्वर है ये इनमें से क्या है? पंचकेदार है। कत्यूरी राजवंश का संस्थापक कौन था? तो कत्यूरी जो राजवंश था इसका संस्थापक था बसंत देव, ठीक है। निम्न में से Uttarakhand की सबसे ऊंची चोटी है, तो Uttarakhand की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? नंदा देवी, सात हज़ार आठ सौ सत्रह मीटर इसकी ऊंचाई है। कहीं पर आपको सात सात हज़ार आठ सौ सोलह मीटर भी देखने को मिलता है, ठीक है। अब इसमें भी दो हैं, एक नंदा देवी पूर्वी है, एक नंदा देवी पश्चिमी है, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोगों को याद कर लेना। अगर एक ही दिया रहता है तो नंदा देवी है, तो नंदा देवी ऑप्शन में राइट आंसर हो जाता है। फिर देखिए सुसवा किसकी सहायक नदी है? अब देखिए जो सुसवा है ये किसकी सहायक नदी है? तो ये है सौंग नदी की सहायक नदी, ठीक है। किसकी सहायक नदी है? सौंग नदी की सहायक नदी है सुसवा नदी। फिर देखिए गन्ने का सर्वाधिक उत्पादन किस जिले में होता है? तो उधम सिंह नगर में होता है। देहरादून में होता है सर्वाधिक लीची, ठीक है।
पहाड़ चोर उपन्यास का लेखक कौन है? तो पहाड़ चोर नामक जो उपन्यास है इसके लेखक कौन है? तो इसके लेखक हो जाएंगे शेखर जोशी जी। भारत का प्रथम वन महाविद्यालय 1878 में स्थापित हुआ था। तो भारत का जो पहला वन महाविद्यालय 1878 ईस्वी में स्थापित हुआ था, तो ये कहाँ पर स्थापित होता है? ये होता है एफ आर आई देहरादून में, ठीक है, एफ आर आई देहरादून में स्थापित हुआ था। फिर है Uttarakhand का सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला जिला कौन सा है? तो ये काफ़ी सिंपल सा क्वेश्चन है, चमोली जिला, ठीक है। चमोली क्षेत्रफल में सबसे बड़ा है और चंपावत सबसे छोटा है। और जनसंख्या की बात करें तो जनसंख्या में सबसे बड़ा है हरिद्वार और सबसे छोटा है रुद्रप्रयाग, ठीक है। तो ये सारे आपको याद करने हैं। फिर देखिए डॉक्टर संपूर्णानंद खुली जेल निम्न में से कौन से स्थान पर है? जो संपूर्णानंद खुली जेल है ये निम्न में से कौन से स्थान पर स्थित है? तो ये हो जाएगा हमारा सितारगंज में। बीज बचाओ आंदोलन के प्रवर्तक के रूप में किसको जाना जाता है? तो बीज बचाओ आंदोलन के प्रवर्तक के रूप में किसको जाना जाता है? ये जाना जाता है विजयी जड़धारी जी को, ठीक है। फिर है भारतीय सुदूर संवेदी संस्थान कहाँ स्थित है? तो भारतीय सुदूर संवेदी संस्थान है जो हमारा, ये स्थित है देहरादून में। Man eater leopard of Rudraprayag पुस्तक के लेखक कौन है? तो man eater leopard of Rudraprayag पुस्तक के लेखक हैं हमारा जिम कॉर्बेट। फिर है जागर निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? जो जागर होता है ये बेसिकली रिलेटेड होता है क्षेत्रीय देवी देवताओं से, जो क्षेत्रीय देवी देवता हैं उनसे रिलेटेड हैं। निम्न में से कौन सा राष्ट्रीय उद्यान देहरादून, पौड़ी एवं हरिद्वार में विस्तृत है? तो मतलब कौन सा ऐसा राष्ट्रीय उद्यान है, नेशनल पार्क है जो देहरादून, पौड़ी एवं हरिद्वार इन तीन जिलों में फैला हुआ है? तो ये हो जाएगा राजाजी राष्ट्रीय उद्यान, ठीक है। राजाजी जो नेशनल पार्क है ये तीन जिलों में फैला हुआ है। ऋषिकेश बद्रीनाथ मार्ग पर स्थित कोडियाला किस खेल हेतु प्रसिद्ध है? जो बद्रीनाथ और ऋषिकेश मार्ग है इस पर स्थित जो कोडियाला है ये किस खेल के लिए प्रसिद्ध है? तो ये हो जाएगा हमारा रिवर राफ्टिंग के लिए, ठीक है। रिवर राफ्टिंग के लिए फेमस है कोडियाला। फिर है निम्न में से किस क्षेत्र में फूलों की घाटी स्थित है? तो फूलों की घाटी स्थित है हमारा महान हिमालयी क्षेत्र में। निम्न में से किसने अंग्रेजों के विरोध में काली कुमाऊं क्षेत्र में क्रांतिवीर नामक संगठन बनाया था? तो क्रांतिवीर नामक संगठन बनाया था कालू मेहरा जी ने, ठीक है। तो ये थे आज के 40 प्लस इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो प्रीवियस ईयर एग्जाम्स में पूछे गए हैं, जो आगामी एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। तो होप करता हूँ आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को मेक श्योर लाइक जरूर करना। जो लोग चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो मिलते हैं ऐसे इंटरेस्टिंग और अमेजिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, पढ़ाई करते रहिए। Take care and bye bye.